हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हो Tech You. आज हम अपने फ़ोन को Webcam की तरह यूज़ करेंगे और उसमें होने वाली प्रॉब्लम्स को भी ट्रबल शूट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हम अपना गूगल क्रोम खोल लेंगे और यहाँ डालेंगे droid cam, droid cam sorry cam एक साथ है, फॉर विंडो, विंडो के लिए हम डाउनलोड कर लेंगे इसको। तो अब क्या करना है, यहाँ पे आपको देखा सॉफ्टोनिक के नाम से सेकंड साइड है, आप अपने पीसी में डाउनलोड कर ले। जब ये डाउनलोड हो जाएगा तो दूसरा काम आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है कि आपको अपने मोबाइल पे भी droidcam को डाउनलोड करना है। एक और चीज़ बता देता हूँ कि वाईफाई से ही आराम से कनेक्ट हो जाता है, इसके ज़्यादा नखरे हैं यूएसबी के थ्रू, तो उसका भी प्रोसेस बताऊंगा किस तरीके से ये होगा। इसे वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक देखें और समझें। फ़ोन को खोलने के बाद इसे कनेक्ट करूंगा यूएसबी के थ्रू। ये देखो, ये मेरा फ़ोन आ गया है, सस्ता सा गरीब आदमी है। स्टार्ट पे करेंगे, अब ये भाई साहब कनेक्ट हो रहे हैं। कोई नहीं, हम लीड लगा के दोबारा लीड लगाते हैं तो शायद देखिए ये आपका स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने सिस्टम में Webcam की तरह यूज़ कर सकते हो अपने फ़ोन को, कोई दिक्कत नहीं है, सब है, बहुत बढ़िया क्लियरिटी के साथ आता है। देखो अब इसे डिस्कनेक्ट कर देते हैं, आपको सब चीज़ समझ आ गई। दोस्तों यूएसबी में एक दिक्कत आती है कनेक्ट करते हुए, तो, तो आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में मेरा सैमसंग का फ़ोन, तो आपको डेवलपर ऑप्शन आपके अलग-अलग फ़ोन में सबका अलग-अलग हिसाब होता है, तो मैंने पहले से खोल के रखा है, तो मैं अपने डेवलपर ऑप्शन पे जाऊँगा, क्लिक करूँगा, तो यहाँ से ओपन करने के बाद यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग है, यूएसबी डिबगिंग को मैं अनेबल कर दूँगा। तो इसे अनेबल करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो सेकंड नंबर पे आपको क्या करना है, ये एंड्रॉयड फ़ोन की सेटिंग में जाना है और ये droidcam का जो मेमोरी स्टोरेज होता है इसे क्लियर डेटा कर देना और क्लियर कैश कर देना, तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपने अपने फ़ोन को Webcam की तरह यूज़ किया है या नहीं किया अभी तक। फिर मिलते हैं।